एक मातर जानवर है पूरी दुनिया में जिसको आज तक इनसान पाल ही नहीं पाया तो इस्त्रियों को बाहर निकलने से मन्य कियाता है एक सबसे बड़ी वजा ये थी वेडियों में इस्त्रि को लेकर कभी लड़ाई ही नहीं हो तुम जब भी गुलामी करोगे जब भी तुम कि पस एक वचा होगी कि तुमारी अंत्रिक कमजोरी को दुनिया में एक जानवर है जिसको आज तक पाला नहीं जा सका जिसको आज तक पट्टा नहीं पहनाया जा सका और वो है भेडिया एक मातर जानवर है पूरी दुनिया में जिसको आज तक इंसान पाल ही नहीं पाया क्योंकि अगर तुम भेड़िये के बच्चे को उठालाए तो वो उस इलाके को तबाह कर देंगे पड़ा गजब का सोशल संगठान है उसका उनका भेड़ियों में इस तरी को लेकर कभी लड़ाई ही नहीं होती भेड़िये जो समाज है वो जो बुजर्ग भेड़िये है वो शिकार पर नहीं जाते है जवान शिकार करते हैं वो लेकर आते हैं पहले बुजर्गों को देते हैं फिर खाते है उनको तुम बंदी बना लो मौक पाजाएंगे तुमको फार डालेंगे जतना खिलाओ इसलिए आज तक भेडियों को गुलाम नहीं बनाया जा सकते हैं इसलिए पहले जमाने में जब और पेरेड होता था तो उन्हें मंदर मंदर जाने के लिए रोका जाता था तो कि भेडियों की जो सूने की छमता है वो 14 कि किलोमीटर की है कि मैंना 14 किलोमीटर से उन्हें खून की बू आती है 14 किलोमीटर तो इस तरियों को बाहर निकलने से मना किया था एक सबसे बड़ी वज़ा ये थी एक वज़ा एक कि आई सुबह चार वज़े मंदर पहुँच गई और वह उदर से निकला आया उसकी एक वज़ा ये थी कि पीरिट में इस तरी को मंदर नहीं जाने दिया जाता था एक मात्र जैनवर है देडिया अभी डिस्कवरी पर उनका एपिसोड देखो ताकि शेर को गुलाम बनाया गया तो चाहिना वाइना में तो बच्चे अच्चे हैं वह नचाते हैं शेरों को कि अ कि ताकत कहा है अपने अंदर कि ताक एह साउने में पर बच्चे हैं रहां है ओनाया जार को कि जा मुला है शेंजें से फिग since । झाल झाल